Jai Hind दोस्तों, मैं निर्भय आपका एक बार फिर से Tech Fully channel में स्वागत करता हूं। सो आज की इस वीडियो में जैसा कि मैंने आपको बोला था बताने के लिए, और मैं आज बताऊंगा भी कि Static और instance variable में क्या डिफरेंस होता है। सो आज की इस वीडियो में हम एक एक पॉइंट जानेंगे Static और instance variable के बारे में। सो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए या फिर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। सो दोस्तों, बिना किसी समय बर्बादी के अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं अपना क्लास बना लेता हूँ। मैंने यहाँ पर क्लास नेम अपना टेस्ट ले लिया है। क्लास नेम आप अपनी मर्जी से कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर टेस्ट ले लिया क्योंकि मेरा यहाँ पर फाइल नेम जो है वो भी टेस्ट है। सो क्लास टेस्ट के अंदर मैंने यहाँ पर मेन मेथड बनाया। मेन मेथड आपको बनाना आता होगा, public static void main string argument आपको लिखना है। सो मेन मेथड आपने बना लिया। मैंने आपको बताया था कि instance variable जो होते हैं वो वह वेरिएबल होते हैं जो आपके किसी एक ब्लॉक से बाहर, किसी एक मेथड से बाहर, किसी एक फंक्शन से बाहर या किसी एक कंस्ट्रक्टर से बाहर होते हैं, और साथ ही साथ जो क्लास के अंदर होते हैं, यानी कि instance variable और साथ में static variable ऐसे वेरिएबल होते हैं जो क्लास के तो अंदर होते हैं पर किसी भी ब्लॉक के अंदर नहीं होते, यानी कि किसी फंक्शन वगैरह के अंदर नहीं होते। वो आपके instance variable या फिर static variable कहलाते हैं। अब इंस्टांस और Static में क्या अंतर है? Static variables आपके वही वेरिएबल होते हैं जिस वेरिएबल के डिक्लेरेशन टाइप पर उसको Static कीवर्ड के द्वारा डिक्लेयर किया गया हो। जैसे कि मैं यहाँ का आपको दिखाता हूँ, अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पर इंट ए, सो ये जो मेरा वेरिएबल है वो मेरा instance variable है। और अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पर static int b, सो ये जो मेरा वेरिएबल है वो मेरा static variable है, ठीक है। सो ऐसे वेरिएबल जो मेरे Static कीवर्ड से बनते हैं वो Static है, जो Static से नहीं बनते वो या तो instance variable आप उसे बोल सकते हैं या फिर आप उन्हें नॉन static variable भी बोल सकते हैं। अब जैसा कि आप लोग जानते थे कि लोकल वेरिएबल में आप किसी भी प्रकार का पब्लिक एक्सेस स्पेसिफायर या प्राइवेट एक्सेस स्पेसिफायर यानी कि एक्सेस स्पेसिफायर आप यूज नहीं कर सकते थे। वो क्या होते हैं वो मैं आपको समझा दूंगा। फिलहाल आप मतलब समझिए कि किसी भी वेरिएबल के डिक्लेरेशन टाइम पर आप उसके आगे पब्लिक प्राइवेट वगैरह नहीं लगा सकते हैं अगर वो वेरिएबल आपका लोकल वेरिएबल है तो। पर आप instance variable और static variable में पब्लिक या प्राइवेट या प्रोटेक्टेड किसी भी प्रकार का एक्सेस स्पेसिफायर यूज कर सकते हैं। अगर एक्सेस स्पेसिफायर आपका पब्लिक है तो इसका मतलब यह है कि आप within the file, within the package इस ऑब्जेक्ट को या इस वेरिएबल को कहीं भी यूज कर सकते हैं। इसके बारे में, एक्सेस स्पेसिफायर के बारे में हम डिटेल में अपने आने वाली वीडियोस में जानेंगे ही। पर आप ये समझिए कि अगर हम इन्हें पब्लिक वगैरह ना लिखें, सिर्फ ये लिखें, तो इसका जो बाय डिफॉल्ट एक्सेस स्पेसिफायर होता है वो होता है आपका डिफॉल्ट।
सॉरी डिफ़ॉल्ट की मैंने यहाँ पे स्पेलिंग गलत लिखी है, वो होता है आपका डिफ़ॉल्ट। ऐसे ही इसमें Static में। अब बात ये आती है, अगर आपको instance variable एक्सेस करने हैं तो आपको उसके लिए ऑब्जेक्ट ही बनाना होता है। और दूसरी बात ये कि आप उस क्लास से, जिस क्लास के instance variable, उस क्लास के जितने भी ऑब्जेक्ट बनाएंगे उसके अंदर आपके उस instance variable की कॉपी पहुंच जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हमें ये instance variable access करना है, सो उसके लिए मुझे बनाना हुआ एक ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट बनाना आपको आता है, सबसे पहले लिखना होता है हमें टेस्ट यानी क्लास नेम। उसके बाद हमें देना होता है ऑब्जेक्ट का नेम, दो दे देता हूँ मैं यहाँ पर ओबीजे। उसके बाद देना होता है हमें न्यू कीवर्ड, जिसका मतलब होता है कि हम मेमोरी में जगह बना रहे हैं इस ऑब्जेक्ट के लिए। उसके बाद देना होता है हमें कंस्ट्रक्टर नेम। कंस्ट्रक्टर का नेम जो होता है वो क्लास के नेम जैसा ही सेम होता है, बस यहाँ पर पैरेंथेसिस लगते हैं क्योंकि ये एक तरीके से मेथड होता है। ठीक है, सो ये हमारा ओबीजे नाम का एक ऑब्जेक्ट बन चुका है। ठीक है, अब अगर हमें instance variable use करना है अपने इस मेथड के अंदर, सो हमें लिखना होगा उस ऑब्जेक्ट का नेम डॉट ए, यानी कि हमने इस ऑब्जेक्ट से, उस क्लास के ऑब्जेक्ट से वो instance variable को कॉल किया और इसके अंदर हम असाइन करना चाहें तो हम वो भी कर सकते हैं। सो इसका मतलब ये है कि जो ऊपर हमारा instance variable है इसके अंदर फिलहाल सिक्स वैल्यू आ चुकी है उस ऑब्जेक्ट की मदद से। मैंने आपको एक बात और बताई थी अपनी कल वाली वीडियो में कि इंस्टेंस और static variable जरूरी नहीं है आप उसे इनिशियलाइज करें, बाय डिफॉल्ट उसकी वैल्यू जीरो होती है अगर आप इंटीजर की बात कर रहे हैं तो, तो बाय डिफॉल्ट वैल्यू होती है इनकी। तो मैंने यहाँ पर सिक्स इनिशियलाइज कर दिया इसका। इसी तरीके से अगर मैं एक और तरीके का या एक और नाम का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, नया ऑब्जेक्ट, तो इसका नाम मैं लिख देता हूँ यहाँ पर ओ बी जे टू यानी कि सेकेंड ऑब्जेक्ट, और इसको मैं इसका ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ कंस्ट्रक्टर नेम टेस्ट मेरा। और अगर मैं इस ओ बी जे टू से इस ए को कॉल करता हूँ जो हमारा instance variable है और इसके अंदर मैं असाइन करता हूँ सेवन, सो ये भी इसके अंदर सेवन हो गया। पर याद रखिएगा मैंने आपको बताया था कि वेरिएबल जो होता है आपका वो अपडेट हो सकता है, पर यहाँ वेरिएबल अपडेट नहीं हुआ है। यहाँ क्या हुआ है, मैंने आपको बताया कि जब ये ऑब्जेक्ट बना तब ये instance variable बना, जब ये ऑब्जेक्ट खत्म होगा तो ये instance variable खत्म होगा। क्लियर सी बात है। ऐसे ही इधर जब ये ऑब्जेक्ट बना सो ये instance variable बना, जैसे ये ऑब्जेक्ट खत्म हुआ ये instance variable खत्म हुआ। अब आप देखिए कि ये ऑब्जेक्ट बना यानी कि ये instance variable बना, तो ये बाय डिफॉल्ट तो जीरो था, इसके अंदर सिक्स चला गया, यानी कि इस ऑब्जेक्ट के लिए तो इस instance variable की जो वैल्यू है वो है सिक्स, पर इस सेकंड ऑब्जेक्ट के लिए इस instance variable की वैल्यू जो है वो है सेवन। यानी कि आप जितने भी ऑब्जेक्ट बनाएंगे उतने ऑब्जेक्ट के लिए आपका instance variable अलग-अलग कॉपी बना के देता है। सो, अब मैं जब इसे प्रिंट करना चाहूंगा, मैं लिखता हूं system dot out dot print L N. यहां पर मैं सबसे पहले तो प्रिंट करता हूं अपना ऑब्जेक्ट, पहले वाले ऑब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट डॉट ए से। उसके बाद मैं स्पेस दे देता हूं यहां पर, मैंने स्ट्रिंग कॉन्कनेट करी, उसके बाद मैं यहाँ पर देता हूँ ऑब्जेक्ट टू से उसी instance variable को यूज करता हूँ। तो देखिए ऑब्जेक्ट ए से ये नया ऑब्जेक्ट है, इस वाले ऑब्जेक्ट से इसकी वैल्यू सिक्स है और इस वाले ऑब्जेक्ट से इसकी वैल्यू सेवन है। जब मैं इसे रन करता हूं तो आप देखिए क्या आता है इसका आउटपुट। रन करने के लिए आपको उसी लोकेशन पर जाना है जिस लोकेशन पर आपकी फाइल है, उधर आपको कंपाइलर लिखना है Java C file name with the extension of Java dot Java. आप एंटर कर दीजिए, अगर कोई एरर होगा तो आपको डिस्प्ले करेगा। सो इधर कोई एरर नहीं है। सो अब आपको करना है रन, तो रन करने के लिए आपको लिखना है जावा और वो क्लास का नेम लिखना है जिस क्लास के अंदर आपका मेन मेथड है। तो आप देखेंगे मेरा जो मेन मेथड है वो टेस्ट नाम की क्लास के अंदर है, तो मैं लिखूंगा जावा स्पेस टेस्ट और मैं कर देता हूँ यहाँ एंटर। और आप यहाँ देखेंगे कि मेरे पास दो आंसर आए हैं, एक आया आपका सिक्स और एक आया आपका सेवन। यानी कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि जितने आप ऑब्जेक्ट बनाएंगे बना लीजिए, instance variable हर एक ऑब्जेक्ट के लिए एकदम शुरू से नया सा बन के आएगा, उसे आप हर ऑब्जेक्ट से अलग-अलग तरीके से ट्रीट कर सकते हैं। सो अब बात करते हैं हम static variable की। सो देखते हैं हम static variable. Static variable के लिए आपको पता है हमें क्या लिखना होगा। Static variable बनाने के लिए हमें इसी instance variable को हमें लिखना होगा यहाँ पर सिर्फ Static, ठीक है। आप Static कीवर्ड लगा दीजिए, वो static variable हो जाएगा। मैं इसे इंस्टांस से इसे बना देता हूं Static, ठीक है। इस वैल्यू को मैं यहां से हटा देता हूं। अब जैसे कि आपको पता है कि अगर आपको instance variable use करना है तो आपको ऑब्जेक्ट बनाना ही होगा, पर static variable का ऐसा कुछ नहीं है, पर आप ऑब्जेक्ट बनाकर भी उसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको पहले मैं दिखाता हूं, उसके बाद समझाऊंगा कि आपने यहाँ पर उस क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है ओबीजे। उस ओबीजे से आपने फिलहाल यहाँ पर static variable है, आपने वो static variable जिसका नाम ए है वो कॉल किया, उसके अंदर आपने इनिशियलाइज किया क्या, सिक्स। उसके बाद आपने एक और ऑब्जेक्ट बनाया उसी क्लास का जिसका नाम है obj2, और उसी obj2 नाम के ऑब्जेक्ट से आपने वही Static कॉल किया, वही static variable कॉल किया जिसका नाम ए है, और उसके अंदर क्या इनिशियलाइज किया, सेवन। सो जैसा कि आपके instance variable में हुआ कि जितने ऑब्जेक्ट बनाओगे उतनी बार उसके लिए नया बनेगा, तो क्या इधर भी ऐसा ही होगा? तो एक बार मैं इसे रन करता हूं, मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने बस वहां Static लगाया। अब मैं इसे रन करता हूं एक बार, देखते हैं इसका आंसर क्या आता है। कंपाइल किया, एरर तो नहीं होनी चाहिए, वार्निंग हो सकती है, वार्निंग होगी अभी फिलहाल इसमें क्योंकि मैंने ऑब्जेक्ट से static variable कॉल किया है, दिखा नहीं रहा है वार्निंग, पर वार्निंग पक्का होगी। सो आप यहाँ पर जावा टेस्ट लिखा और आप यहाँ देखेंगे सिक्स सेवन की जगह यहाँ पर मेरा इस बार सेवन सेवन आया। वो क्यों आया वही मुझे आपको समझाना है। Static variable का जो दूसरा नाम होता है वो होता है क्लास वेरिएबल, और इस क्लास के अंदर ये कहीं भी आप इसे एक्सेस करेंगे इसका सिर्फ एक ही कॉपी है। इसको आप कहीं दोबारा भी यूज करेंगे किसी नए ऑब्जेक्ट से, तीसरे ऑब्जेक्ट से, पांचवें ऑब्जेक्ट से, इसका सिर्फ एक ही कॉपी रहेगा। यानी कि आपने इस वाले ऑब्जेक्ट से जब ये static variable कॉल किया तो इसके अंदर सिक्स असाइन हो गया, ठीक है, आंसर इसका फिलहाल सिक्स है।
पर जैसे ही आपने एक और ऑब्जेक्ट बनाया OBJ2 नाम से और उसी ऑब्जेक्ट टू से आपने दोबारा से वो static variable कॉल किया और उसके अंदर आपने इनिशियलाइज कर दिया सेवन, सो instance variable में जैसा होता था उधर ऐसा नहीं होगा। इधर क्या होगा, सिक्स को अपडेट करके सेवन जाएगा। यानी कि एक के लिए जो मेमोरी बनी है आपकी प्रोग्राम के अंदर, रैम के अंदर, वो सिर्फ एक ही बनी है और आप कितने भी ऑब्जेक्ट बना लीजिए वो उसी ही कॉपी को, उसी एड्रेस को कॉल करेगा और बार-बार उसी वेरिएबल को ही अपडेट करेगा। ठीक है, सो आपको आप समझ में आ गया होगा instance variable जितने भी ऑब्जेक्ट बनाएंगे उसके लिए अलग-अलग कॉपी बनाएगा और static variable हर एक ऑब्जेक्ट के लिए एक ही कॉपी बनाएगा। पर क्या इतना ही अंतर है? तो इतना नहीं है भाई। अंतर यह है कि आपको इस static variable कॉल करने के लिए ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत है ही नहीं। आपने इधर जो ऑब्जेक्ट बनाया है बाय डिफॉल्ट कंपाइलर क्या करता है, आपके इस ऑब्जेक्ट को, आपके इस ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट कर देता है उस क्लास के नेम से, बाय डिफॉल्ट कंपाइलर कर देता है। इसलिए वो वार्निंग आती है जो इसमें नहीं दिखाई है। अगर आप किसी और अच्छे, अ, आईडीई पर काम कर रहे होंगे तो आपको पता होगा। सो आप इसे टेस्ट की जगह अगर इसे नॉर्मल भी रहने देते ना, सिवाय क्लास नेम के ऑब्जेक्ट के, आप सीधे उसे यूं ही लिख देते हैं ना, तो भी बाय डिफॉल्ट कंपाइलर इसके आगे उस क्लास का नेम के साथ डॉट जोड़ देता है। अब आप देखिए मैं जब इसे सेव करूंगा ना तो इसका आंसर वही आएगा, कोई एरर नहीं आएगा ये। तो देखिए इसका आंसर भी सेवन सेवन आया। और अगर मैं यहाँ लिख देता टेस्ट उस क्लास का नेम, जो कि इसका सही तरीका है static variable कॉल करने का, डॉट लगा के लिख देता हूँ ए, तो भी इसका कोई एरर नहीं आएगा और आंसर ये अब भी सेवन ही देगा। ठीक है, तो क्या समझ में आया कि static variable कॉल करने के लिए, यूज करने के लिए आपको ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत है ही नहीं। सो आप क्या कीजिए, इसको हटाइए, इस ऑब्जेक्ट को यहां से हटाइए, इस ऑब्जेक्ट को यहां से हटाइए। आपने इस ऑब्जेक्ट से इसे कॉल किया हुआ है, सो आप चाहें तो इसे बिना ऑब्जेक्ट के कॉल कर सकते हैं इस तरीके से भी, ये तब भी चलेगा। और आप चाहें तो इसे क्लास के नेम के साथ भी कर सकते हैं तो भी ये एकदम सही है। ठीक है, इसी तरीके से ये जो आपने OBJ2 लिखा है, अभी तो फिलहाल ये एरर है, इसको हटा दीजिए। आप चाहें तो इसे ऐसे ही लिख दीजिए या फिर आप इसे ऐसे लिख दीजिए, क्योंकि कंपाइलर बाय डिफॉल्ट ऐसा ही करने वाला है। ठीक है, सो अब आप देखेंगे कि इनमें कोई अंतर ही नहीं है, क्योंकि ऑब्जेक्ट था ही नहीं, ऑब्जेक्ट यूज ही नहीं हो रहा, तो इसलिए तो मेमोरी लेगा ही नहीं वो। तो टेस्ट ही से ही कॉल हो रहा है, जब वो कन्वर्ट आपका ऑब्जेक्ट को टेस्ट में कर रहा है, सो वो आंसर को तो अपडेट ही कर रहा है ना। देखिए यहाँ पर इसकी वैल्यू सिक्स हो गई और यहाँ पर सेम चीज़ थी तो इधर इसकी सेवन हो गई, और यहाँ पर भी आप इससे टेस्ट से कॉल कर सकते हैं इस तरीके से।
सो यहाँ पर भी इसकी जो वैल्यू थी वो सेवन सेवन ही आई। अब बात आती है static variable कब बनता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि लोकल वेरिएबल जब बनता है जब वो फंक्शन कॉल होता है, और तब खत्म होता है जब वो फंक्शन रिटर्न कर देता है। instance variable तब बनता है जब वो ऑब्जेक्ट बनता है। कब उसका खत्म होता है? वो तब खत्म होता है जब ऑब्जेक्ट खत्म हो जाता है। पर static variable तब बनता है जब आपका प्रोग्राम चलता है, और static variable तब खत्म होता है जब आपका प्रोग्राम चलना बंद हो जाता है। ठीक है, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको एक एक पॉइंट समझ में आया होगा, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी हो गई हो, वीडियो थोड़ी लंबी ही हो गई है, पर उसके लिए माफ़ करना क्योंकि मुझे अच्छे से समझाना है तो इसलिए थोड़ा बहुत हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, कहीं भी कोई प्रॉब्लम है कमेंट कर दीजिए। सो दोस्तों अगर चैनल पर नहीं है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।